Welcome back to my channel Pinky's cooking Pathshala में आप सभी का स्वागत है। तो आज मैं आप सभी के लिए लेके आई हूँ नान की रेसिपी, बटर नान की रेसिपी, वो भी तवा पे एकदम परफेक्ट नान बनेगी अगर आप मेरे बताए हुए तरीके से बनाओगे, वो भी घर पर बहुत ही टेस्टी लगती है। इसको देख के ही आप पता कर पा रहे होंगे कितनी डिलीशियस ये बनी है। तो चलिए देख लेते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले एक कटोरी आटा ले लिया है मैंने, एक कटोरी लिया है मैदा। आप चाहें तो दोनों कटोरी मैदा या दोनों कटोरी आटा ले सकते हैं। साथ ही चार टेबल स्पून मैंने यहाँ पे दही लिया है, आधा चम्मच के करीब नमक, एक चम्मच मैंने लिया है शक्कर, शक्कर बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। आधा चम्मच से थोड़ा कम बेकिंग पाउडर लिया है, आधा चम्मच से थोड़ा कम बेकिंग सोडा लिया है, सेम क्वांटिटी मैंने ले ली है। इसी के साथ दो चम्मच मैंने खाने का तेल लिया है, रिफाइंड ऑयल, ये भी बहुत ही ज़रूरी है। अब इन सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और आप चाहें तो इसे दूध के साथ भी आटा बना सकते हैं, बट मैंने नॉर्मली पानी के साथ बनाया है। धीरे धीरे करके आप इसमें पानी ऐड कीजिएगा, आधा ग्लास ही पानी की रिक्वायरमेंट होगी, बट फिर भी आप थोड़ा थोड़ा करके ही ऐड कीजिए, बहुत ज़्यादा ऐड ना कीजिए एक साथ। और ये आटे को हमें थोड़ा सख्त ही गूँथना है क्योंकि जब हम इसे रेस्ट करने के लिए रखेंगे तो ये लूज़ हो जाएगा। तो आप आटा जो है बहुत ज़्यादा लूज़ ना बनाएं, थोड़ा सा आप कड़क ही बनाएं। अभी मैंने ऊपर में थोड़ा सा इसमें ऑयल ऐड कर दिया है और अब इस आटे की अच्छे से थोड़ी सी हम मसाज कर लेंगे ऑयल लगाने के बाद इसमें, और एक परफेक्ट सा गोल शेप इसे देने की ट्राई करेंगे। ना भी दे पाओ तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। दो मिनट मसाज करने के बाद एक इसका ऐसे ही बॉल बना के आप इसे ढक कर दो घंटे के लिए रख दीजिए। तब तक जो आपका आटा है ये एक्टिवेट हो जाएगा अच्छे से। जो बेकिंग पाउडर बेकिंग सोडा हमने इसमें ऐड किया है इससे ये फूल जाएगा। तो आप चाहें तो इसे प्लेट पे प्लेट लगा के ढक सकते हैं। मैंने यहाँ पे ये रैप इसमें लगा दिया है, रैप अवेलेबल नहीं है तो आप प्लेट से इसे ढक सकते हैं। दो घंटा ज़रूर आप इसे रख दीजिए, तभी जो हमारी ये नान है बहुत ही अच्छी परफेक्ट बनेगी। तो दो घंटे के बाद देखिए ये जो आटा है एकदम फूल चुका है। तो हम इसको अभी अच्छे से तीन से चार मिनट मसाज कर लेंगे। मसाज करने के बाद जो आटा है एकदम ही स्मूथ हो गया है। देखिए आप दो से तीन मिनट अच्छे से इसकी मसाज कर लीजिए। इसके बाद रोटी के लिए जितना हम पेड़ा लेते हैं उससे डबल क्वांटिटी का पेड़ा मैंने ले लिया है। और आपको जैसी नान खाना पसंद है, आप पतली खाना पसंद करते हो, मोटी खाना पसंद करते हो, ये आप पे डिपेंड है। तो आप अपने अकॉर्डिंग इसे पतला या मोटा कर सकते हैं। इसी से आप कुलचे भी बना सकते हैं। सेम डो से नान भी बन जाती है और सेम डो से कुलचे भी बन जाते हैं। कुलचे थोड़े मोटे होते हैं, नान जो होती है वो थोड़ी पतली होती है। तो आपको जैसे भी खाना पसंद है आप इसे बना सकते हैं, पतला या मोटा। अब यहाँ पे इस मैंने शेप इसे ओवल शेप दे दिया है। आपको जो भी शेप में बनाना है, ट्रायंगल स्क्वायर आप बना सकते हैं। ऊपर से थोड़ी सी कलौंजी मैंने स्प्रिंकल की है और इसी के साथ मैंने धनिया पत्ता ढेर सारा ऐड किया है। आप चाहें तो गार्लिक भी इसमें ऐड कर सकते हैं, गार्लिक नान हो जाएगी आपकी। और कलौंजी से बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। अब ये जो नान है बनने के बाद इसमें पीछे साइड से आप ढेर सारा पानी लगा दीजिए हाथों की हेल्प से सब तरफ अच्छे से, ताकि जब हम इसे तवे पे लगाएँ तो ये चिपक जाए। क्योंकि हम तवा पलटा के इसे पकाएँगे तो हमारी जो नान है ये गिरनी नहीं चाहिए गैस पे, तो ये तवे पे चिपकी रहे, इसलिए हमने इसमें पानी लगा दिया है। अब धीमी धीमी आंच पे हम इसे दो से तीन मिनट तक पकाएंगे। अगर ये नीचे से अच्छे से पक चुकी है उसके बाद में दो से तीन मिनट के बाद हम गैस की फ्लेम को हाई कर देंगे और तवा पलटा के इस तरीके से पलटा लेंगे। आप देख लीजिएगा, अगर कच्ची लग रही है कुछ कहीं कहीं से तो आप इसे फिर से कुक कर लीजिए तवा पलटा के। तो यही इसका प्रोसेस है। तो इस तरीके से देखिए जो नान है बहुत ही डिलीशियस तवे पे भी बन जाती है और बहुत ही टेस्टी लगती है। तो यहाँ पे जो हमारी नान है ये रेडी हो चुकी है। आप चाहें इसमें बटर लगाएं, आप चाहें इसमें घी लगाएं, आपको जो भी पसंद है आप इसमें लगा सकते हैं। घी लगाएंगे तो घी वाली नान हो जाएगी, बटर लगाएंगे तो बटर नान हो जाएगी। देखिए ये दूसरी तरीके तरफ से भी बहुत ही अच्छे से पक चुकी है, बहुत ही क्रिस्पी और बहुत ही टेस्टी लगती है, सॉफ्ट भी होती है। तो ये नान जो है ये पहली नान रेडी हो चुकी है मेरी बटर नान, एकदम डिलीशियस। आप इसे नॉनवेज के साथ खाइए, आप इसे वेज सब्जियों के साथ खाइए, बहुत ही डिलीशियस लगती है। तो यहाँ पे दूसरी नान भी सेम प्रोसेस के साथ मैंने कुक करने के लिए रख दी है। आप अगर चाहें, मेंबर्स ज़्यादा है घर में तो दो तवा का आप इस्तेमाल कीजिए तो ढेर सारी नान आपकी बनते जाएगी, फटाफट से बनती है। दो से तीन मिनट लगता है एक नान को कुक होने में। तो देखिए डिलीशियस सी नान, इस पर मैंने ढेर सारा बटर लगा दिया है, तो डिलीशियस बटर नान बनके एकदम रेडी हो चुकी है। तो यहाँ पे देखिए मैं आपको बताती हूँ, दाल मखनी के साथ मैंने इसे बनाया था। बहुत ही ये ऊपर से एकदम क्रिस्पी और अंदर से एकदम ही सॉफ्ट बनी थी। देखिए कितनी सॉफ्ट है। तो अगर आपको ये डिलीशियस बटर नान की रेसिपी पसंद आई है तो please do like, share and subscribe to my YouTube channel. प्यार से बनाइए, मज़े से खाइए। Thanks for watching, bye bye and take care.